हेलो बच्चों आ, कल हमने प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के सेंटेंस के स्ट्रक्चर्स के बारे में पढ़ा और आज हम करेंगे इसके यूजेस के यूजेस के बारे में पढ़ेंगे आज। तो फ़र्स्ट यूज़ है इसका जो सिंपल प्रेजेंट टेंस या प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का प्रयोग टू टॉक अबाउट जनरल और यूनिवर्सल ट्रूथ। यूनिवर्सल ट्रूथ या जनरल ट्रूथ जो होते हैं उनके बारे में बताने के लिए किया जाता है। अब आपको पता होना चाहिए कि यूनिवर्सल ट्रूथ क्या होते हैं। यूनिवर्सल ट्रूथ वो होते हैं जो कि जो कि चाहे भूतकाल हो, चाहे वर्तमान काल हो, चाहे भविष्य काल हो, हर समय में वो क्या होते हैं, परमानेंट होते हैं, वो री सच होते हैं। For example, the sun rises in the east, in the east, सूर्य पूर्व में उगता है। अब ये जो ट्रूथ है ये क्या है, ये अगर हम प्रेजेंट की बात करें तो भी सूर्य जो है पूर्व में उगता है, पास्ट की बात करें, पास्ट भूतकाल की बात करें, ठीक है, तो भी सन जो है इससे मतलब ये क्या है, ये जो ट्रूथ है ये क्या है, ये यूनिवर्सल है, ये जो है ये कभी भी चेंज नहीं होता। तो ऐसे यूनिवर्सल ट्रूथ्स के लिए प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का प्रयोग किया जाता है, मतलब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के या उसके साथ एस या ई एस। अब सन क्या है, सिंगुलर है, तो सिंगुलर नाउन के साथ हमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस ऐड करना है। ऐसे ये दूसरा एग्जाम्पल है, the earth goes round the sun, पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है या चक्कर लगाती है। ये भी क्या है, एक ऐसा सच है जो कि चाहे प्रेजेंट टाइम की बात करें, चाहे पास्ट टाइम की बात करें, चाहे फ्यूचर टाइम की बात करें, ये कभी चेंज नहीं होता। ये आ, क्या है, ये एक ट्रूथ है। तो ऐसे यूनिफॉर्म यूनिवर्सल या जनरल ट्रूथ के लिए प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है to talk about routine activities. जो भी हमारी डेली की एक्टिविटीज़ होती हैं, जैसे हम इस समय उठते हैं, मैं इस समय स्कूल जाता हूँ, ठीक है, तो इस तरह की एक्टिविटीज़ के लिए प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का प्रयोग किया जाता है। For example, the school assembly begins at nine A M. School की जो असेंबली है, असेंबली होता है प्रार्थना सभा, वो कितने बजे शुरू होती है, नौ बजे शुरू होती है। ये क्या है, ये रूटीन एक्टिविटी है, डेली की एक्टिविटी है कि जो स्कूल असेंबली है वो नौ बजे, सुबह नौ बजे शुरू होती है। नेक्स्ट है we visit our grandparents during the winter holidays. हम अपने दादा दादी से सर्दी की छुट्टियों के दौरान मिलते हैं। जो भी काम हम रूटीन में करते हैं, जो उसी एग्जैक्ट टाइम पर होता है, उसके लिए भी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। और भी एग्जाम्पल्स हैं, जैसे I go to school every day at eight A M. तो इसमें भी क्या बताया है, आप रूटीन एक्टिविटी के बारे में बताया कि मैं हर रोज़ स्कूल सुबह आठ बजे जाता हूँ। और है जैसे I Ravi Ravi wakes up ये नेक्स्ट में आ जाएगा, ठीक है? To talk about habits habits के हैबिचुअल जो एक्शन होते हैं हमारे, जो हमारी आदत में शामिल होते हैं, जो हम डेली करते हैं एवरी डे करते हैं, उनके बारे में भी बताने के लिए हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का प्रयोग करते हैं। For example Sara drinks milk without sugar Sara दूध पीती है विदाउट शुगर बिना चीनी के मतलब बिना चीनी वाला दूध पीती है। Next Sidhu usually wakes up at five A M Sidhu आमतौर पर सुबह पाँच बजे उठता है, ठीक है? और ऐसे सेंटेंसेस में यूजुअली रेगुलरली एवरीडे डेली इस तरह के एडवर्ब्स दी होती हैं एडवर्ब्स ऑफ़ टाइम तो वो सेंटेंस भी किसमें होता है? प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में होता है। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में हम इस तरह के वर्ड्स यूज़ करते हैं daily usually regularly everyday ठीक है? तो ये तीन यूजेज हैं इसके। एक तो यूनिवर्सल ट्रूथ के बारे में बताने के लिए, ठीक है? जो सार्वभौमिक सत्य होते हैं। और भी है जैसे two and two make four दो और दो चार होते हैं। ये भी क्या है, एक यूनिवर्सल ट्रूथ है। और रूटीन एक्टिविटीज़ के बारे में बताने के लिए जो भी काम आप आप रूटीन में करते हैं, उनके बारे में बताने के लिए और अपनी हैबिट हैबिट्स के बारे में बताने के लिए कि और भी है जैसे I I go to the park daily ठीक है? अभी मैंने बताया इसमें इस तरह के वर्ड्स यूज़ होते हैं daily regularly every day I go to the park daily मैं हर रोज़ या प्रतिदिन पार्क जाता हूँ। ये क्या है आपकी? ये एक तो रूटीन एक्टिविटी है रूटीन एक्टिविटी भी है और क्या है आपकी हैबिट भी है। इसमें हैबिट को भी शो किया गया है कि जो पार्क जाने का काम है वह हर रोज़ किया जाता है। तो आज आप किस, आप, आज आपको प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के थ्री यूजेज लर्न करने हैं विद एग्जाम्पल्स ठीक है? और इसकी जो कल मैंने सेंटेंस स्ट्रक्चर्स समझाए थे, उनको भी अच्छी तरह से रिवाइज करना है।